hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. तो नए वीडियो में फिर से स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे। और जो भाई इस चैनल पे नए आए हैं उनसे कहेंगे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और पास में बनी बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आज सोमवारी मंडी में हूँ और यहाँ पर गाय का वीडियो कवर कर रहा हूँ। यह मंडी सप्ताहिक है, प्रति एक सोमवार को लगता है। बिहार के अरवल डिस्ट्रिक्ट से तेरह किलोमीटर दूरी पर यह मंडी स्थित है। तो जानेंगे आज की मंडियों में गायों का प्राइस। तो बने रहे हमारे साथ वीडियो में अंत तक, बिना स्किप किए वीडियो देखें। तो ये गाय का डिटेल देने वाला हूँ आपको। सबसे पहले काफ़ी बढ़िया शान स्वभाव की गाय है, थन वगैरह काफ़ी बढ़िया बनाकर रखी है। करीब से इसका वीडियो कवर करना चाहेंगे ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। क्रॉस ब्रीड की गाय है ये, जर्सी से क्रॉस है। तो एक बार और ये गाय को बाहर निकालने के लिए कहा गया है, थोड़ा सा और घुमाकर दिखाने के लिए ताकि और लेवटी वगैरह का जो गैप है और थनों की बनावट है आपको अच्छे से समझ में आ सके। देख सकते थनों की बनावट। बैक साइड से एक बार और दिखाना चाहूँगा। कद काठी में तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन गाय काफ़ी अच्छी है और घर पे रखने लायक ये गाय बहुत ही बेस्ट है। हालांकि फार्म में तो यूज़ किया भी जा सकता है, नहीं भी, अपना अपना एक चॉइस होता है, लेकिन मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले बता दूँ, चार दांत पे ये गाय है। देख सकते हैं अडर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया, ल्यूटी का गैप भी काफ़ी शानदार है। चार दांत पे बताई जा रही है। दोनों टाइम का मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दस लीटर बताया जा रहा है। और डिमांड की बात की जाए तो साढ़े छत्तीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, thirty six thousand five hundred. और बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ में। तो बच्चा भी एक बार दिखाना चाहेंगे आपको, देख सकते हैं बच्चा बाछा बच्चा है। तो चलिए इस गाय का आपको डिटेल देते हैं, जो कि गाभिन गाय है। और ये गाय तो बिल्कुल फार्म में यूज़ किया जा सकता है और काफ़ी हाइट लेंथ में भी गाय है ये। तो क्या डिटेल है इसका ये आपको देना चाहूँगा। एक बार इस एंगल से वीडियो इस गाय का कवर करना चाहेंगे ताकि बॉडी का पूरा बनावट आपको समझ में आ सके। दांत में मिली हुई गाय है और बच्चा देने में इसके नीचे अभी इनके ऑनर का कहना है कि एक हफ़्ता के आसपास का समय बचा हुआ है और ब्याने के बाद बारह से तेरह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है कि दोनों टाइम में करेगी। तो आपको एक बार अडर की बनावट दिखाना चाहूँगा ताकि आप लोग भी अंदाज़ लगा सकें और हमें कमेंट करके बता सकें। देख सकते हैं थनों की बनावट, एक हफ्ते के आसपास का समय बच्चा देने में अभी बचा हुआ है इसके पास। और डिमांड की बात की जाए तो फोर्टी नाइन थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया है, उनचास हज़ार रुपये। तो बारह से तेरह लीटर ब्याने के बाद दूध भी बताया जा रहा है और उनचास हज़ार रुपये डिमांड। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं इस गाय के बारे में कि ब्याने के बाद वाकई में बारह तेरह लीटर दूध करेगी। तो चलिए इस गाय का आपको डिटेल दे दूं। है तो बहुत खूबसूरत गाय, लेकिन मिल्किंग उतना नहीं है, घर पे रखने लायक। और जो किसान भाई हैं इस तरह की गाय लेते हैं अपने घरों पे दूध खाने के लिए रखते हैं, और भी बहुत सारे ऐसे शौकीन हैं। तो ये मंडी ज़्यादातर क्रॉस ब्रीड के ही नाम से प्रचलित है और यहाँ पर आपको आठ लीटर, दस लीटर, छः लीटर वाली गाय उपलब्ध हो जाती है। इस गाय के डिटेल के ऊपर में अब बात कर लेते हैं। छः दांत पे ये गाय बताई जा रही है और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों समय का आठ लीटर बताया जा रहा है, जो कि थन की बनावट जो है उतना कोई ख़ास नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से दोनों टाइम में साढ़े पाँच लीटर छः लीटर के आसपास दूध करना चाहिए इसे। और डिमांड थर्टी टू थाउजेंड इसका रखा गया है, यानी बत्तीस हज़ार रुपये। बच्चा इसके नीचे भी मेल बच्चा है, ब्लैक कलर का देख पा रहे हैं। तो दोनों टाइम का मिल्किंग भी इसके नीचे आठ लीटर बताया गया है, बत्तीस हज़ार रुपये डिमांड। तो चलिए एक और यहाँ पर देसी गाय देखने को मिली, तो साहिवाल से क्रॉस ये गाय। तो क्या है इसका डिटेल वो बताना चाहेंगे आपको। दांत में मिल चुकी है ये गाय और अडर क्वालिटी एक बार और दिखाना चाहेंगे आपको करीब से। पहले पूरा बॉडी देख लें, हालांकि बहुत हाइट लेंथ में नहीं है, लेकिन देसी गाय और हमारे क्षेत्र में इसी तरह की गाय देसी होती है, तो कद काठी में बहुत नहीं। और दांत में मिली हुई गाय, सात लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में भी बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया है, सत्ताईस हज़ार रुपया। प्लस पॉइंट यह है कि इसके नीचे बच्चा फीमेल है, बच्चे को भी दिखाएंगे आपको। गाय देखा आपने और ये देख सकते हैं बच्चा जो कि बाछी बच्चा है। तो दांत में मिली हुई गाय, सात लीटर दूध की कैपेसिटी और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड डिमांड बताया गया है बच्चा फीमेल के साथ। तो चलिए आगे बढ़ेंगे, कुछ और भी ये मंडी का डिटेल देना चाहेंगे। हालांकि मंडी आजकल बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा। मसरमा मंडी भी मैंने विज़िट किया तो वहाँ पे भी कोई ख़ास गाय उपलब्ध नहीं थी। आज सोमवारी मंडी भी विज़िट कर रहा हूँ तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा गाय देखने को नहीं मिली, बहुत कम मात्रा में आज के मंडी में गाय देखने को मिल रही है। लेकिन जो भी है कोशिश कर रहा हूँ कि आपको डिटेल दूँ और आप लोगों के साथ लगातार बना रहूँ मैं। तो ये गाय छः दांत पे बताई जा रही है, ये भी गाय गाभिन है और ब्याने के बाद इसके नीचे भी नौ लीटर के आसपास दूध की कैपेसिटी बताई जा रही है। नौ साढ़े नौ लीटर ब्याने के बाद दूध करेगी। प्राइस की अगर बात की जाए तो फोर्टी वन थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया है। ब्याने में इसके पास भी नौ से दस दिन का समय बताया जा रहा है। तो चलिए आगे एक और गाय है, इसका भी डिटेल देता चलूँ आपको। तो ये भी गाय दांत में मिल चुकी है और दूध की कैपेसिटी इस गाय के नीचे में दोनों समय का साढ़े सात लीटर बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो साढ़े उनतीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ। तो थनों की बनावट आगे से समझ में आ रहा है, लेकिन बैक साइड से कोशिश कर रहा हूँ कि एक बार इसका अडर क्वालिटी कवर करूँ ताकि पीछे से भी जो थन की बनावट है वो आपको समझ में आ सके। देख सकते हैं पीछे से कोई ज़्यादा ख़ास थन समझ में नहीं आ रहा है। तो साढ़े सात लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताई गई है। तो चलिए इसके बच्चे को भी दिखा दूं। देख सकते हैं मेल बच्चा है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय आज की मंडी में उपलब्ध है सेल के लिए। तो एक ये गाय जो कि ये भी देसी और साहीवाल की क्रॉस, ऐसा साहीवाल का हल्का सा परसेंटेज इसमें मुझे लग रहा है। वैसे क्रॉस ब्रीड में बहुत ज़्यादा मिक्सअप हो जाने के कारण ब्रीड को रीड करना इतना आसान नहीं होता है। तो आप लोग अगर जानकार हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं इस गाय के बारे में कौन सी ब्रीड से क्रॉस है, लेकिन क्रॉस ब्रीड ही है, दांत में मिली हुई और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी छः लीटर बताई जा रही है। डिमांड की अगर बात की जाए तो तेईस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है, बाछी बच्चा के साथ में ये गाय। तो गाय काफ़ी सस्ते दामों पे इस मंडी में उपलब्ध हो जाती है। अगर कोई भाई जैसा स्पेशल घर के लिए लेना चाहते हैं छः लीटर, आठ लीटर, पाँच लीटर वाली, तो बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाता है। तो चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।